दोस्तों, फिर से एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो चलिए आज का टॉपिक है उपसहसंयोजक संख्या, ठीक ना। आप लोग इसको अच्छे से देखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआई है, ठीक ना। और आप लोग एक बात अच्छे से ध्यान रखिएगा कि आपका ये उपसहसंयोजक संख्या का दूसरा नाम भी होता है, ठीक ना। उपसहसंयोजक संख्या का दूसरा नाम होता है समन्वय संख्या। कई बार स्टूडेंट होते हैं कि आपको तो पढ़ाया जाएगा कि उपसहसंयोजक संख्या, ठीक ना, उपसहसंयोजक संख्या सिर्फ आपको याद रहेगा, लेकिन एग्जाम में होगा कि कि उपसहसंयोजक के संख्या के नाम के जगह दे देगा समन्वय संख्या, ठीक ना। तो यहाँ पर आप लोग सोचने लगते हैं कि अरे हम तो ये समन्वय संख्या पढ़े ही नहीं, लेकिन दोनों बात एक ही होता है, समन्वय संख्या या उपसहसंयोजक संख्या दोनों एक ही होता है, ठीक ना। जैसे कि हम अभी यहाँ पर लिखे हैं उपसहसंयोजक संख्या से आप क्या समझते हैं, और आप पढ़े होंगे कि समन्वय संख्या से आप क्या समझते हैं, ठीक ना, लेकिन दोनों एक ही होता है, इसलिए आप लोगों को घबराना नहीं है। अगर समन्वय संख्या पूछ दे तो फिर भी उपसहसंयोजक संख्या लिखना है, और उपसहसंयोजक संख्या लिख दे तो समन्वय संख्या, दोनों एक ही होता है, ठीक ना। तो ये कंफ्यूज में नहीं रहिएगा। जैसे कि मैं आप लोगों को बताया हूँ कि शॉटकी दोष और फ्रैंकल दोष, ठीक ना, शॉटकी दोष और फ्रैंकल दोष। तो शॉटकी दोष का दूसरा नाम बताए थे कि रिक्तिका दोष होता है, और फ्रैंकल दोष का दूसरा नाम अंतरकाशी दोष होता है। तो ऐसे ही आप लोगों को दोनों नाम याद रखना होगा। बहुत बार ऐसा होता है कि हम पर याद रहता है कुछ और उसी का दूसरा नाम लेके पूछ देता है। तो चलिए देखते हैं उपसहसंयोजक संख्या क्या होता है। देख लीजिए, किसी क्रिस्टल में एक अणु, परमाणु या आयन, यानी कि कोई क्रिस्टल है जिसमें एक परमाणु या अणु या आयन जितने गोलों से घिरे रहती है, जितने, देख लीजिए, किसी क्रिस्टल में एक अणु, परमाणु या आयन जितने गोलों से घिरे रहती है उस गोलों की संख्या को समन्वय संख्या कहते हैं, यानी कि उपसहसंयोजक संख्या कहती है। अब देख लीजिए यहाँ पर अणु की बात हुआ है, एक क्रिस्टल में एक अणु, परमाणु या आयन जितने गोलों से घिरे रहती है। तो मान के चलो कि क्रिस्टल है, वहाँ पर एक परमाणु, अणु या आयन है, ठीक ना। तो मैं यहाँ पर एक बिंदु ले लेता हूँ, ठीक ना। अब देखिए इस घेर ही लेता हूँ, ठीक ना। जैसे कि देख लो ये आपका, मान के चलो कि ये अणु, परमाणु या आयन है आपका, ठीक ना। मान लो ये परमाणु, अणु या आयन है, ठीक ना। तो इसमें पर क्या होगा कि ये गोला गोला टाइप का घेरा हुआ बना रहेगा इस टाइप से, ठीक ना। तो ये गोला जो रहता है, इस गोले की संख्या को ही उपसहसंयोजक संख्या या समन्वय संख्या कहते हैं। तो देख लो गोले की संख्या कितनी है, एक, ये दो, ये तीन, ये चार हो गया, ये पाँच हो गया, ये छः हो गया, ये सात हो गया। तो इसमें गोलों की संख्या कितनी हो गया, सात हो गया। तो इसको ही हम लोग कहते हैं उपसहसंयोजक संख्या या समन्वय संख्या। देख लीजिए एक बार फिर से परिभाषा, किसी क्रिस्टल में एक परमाणु, अणु या आयन जितने गोलों से घिरी रहती है उस गोले की संख्या को ही समन्वय संख्या कहते हैं। तो यहाँ पर हम बताए थे कि गोला घिरा रहता है, ठीक ना। अब आता है आपका नॉन स्टोइकियोमेट्रिक। नॉन स्टोइकियोमेट्रिक देख लीजिए, बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट इसके आगे है, ठीक ना। नॉन स्टोइकियोमेट्रिक दोष, ठीक ना, लेकिन उसके पहले नॉन स्टोइकियोमेट्रिक समझना होगा, ठीक ना। देखिए जिसमें धनायन यानी कि नॉन स्टोइकियोमेट्रिक उसे हम लोग कहेंगे जिसमें धनायन और ऋणायन की संख्याओं का अनुपात एक पूर्ण संख्या नहीं होगी, ठीक ना। अब देखिए पूर्ण संख्या किसे हम लोग कहते हैं, तो आप लोगों को यहाँ पर अभी कंफ्यूज आता होगा कि पूर्ण संख्या क्या होता, तो यहाँ पर अनुपात मतलब बटा तो हो जाएगा, ठीक ना। जिसमें यानी कि नॉन स्टोइकियोमेट्रिक उसे हम लोग कहेंगे जिसमें धनायन और ऋणायन की संख्याओं का अनुपात एक पूर्ण संख्या नहीं होगा। तो देख लीजिए यहाँ पर मैं आप लोगों को बता रहा हूँ पूर्ण संख्या क्या होता है, ठीक ना। तो आप लोग यहाँ देख सकते हो कि पूर्ण संख्या, ठीक ना, पूर्ण संख्या क्या होता है कि जीरो से अनंत तक के सभी धनात्मक प्राकृत संख्याएं पूर्ण संख्या कहलाती है, ठीक ना। जीरो से अनंत तक, जैसे कि यहाँ पर दिखाया गया है जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ से अनंत तक, ठीक ना। पूर्ण संख्या जीरो से होती है और अनंत तक जाती है। आप लोग ये रेखा देख लो, जीरो से शुरू हुआ और अनंत की ओर जा रहा है ना, ऐसे कर इसको ही हम लोग कहते हैं पूर्ण संख्या। और इसका जो अनुपात होगा वो एक देख लो, यहाँ पर वहाँ पर भी धनायन था और धनायन और ऋणायन की संख्याओं का अनुपात, वहाँ पर धनायन था और ऋणायन यानी कि ऋणायन नहीं था, ठीक ना। तो धनायन और ऋणायन दोनों की संख्या का अनुपात एक धनायन होगा और एक ऋणायन होगा, दोनों का जब अनुपात निकालेंगे तो एक पूर्ण संख्या नहीं होगा, ठीक ना। उसे ही हम लोग कहते हैं नॉन स्टोइकियोमेट्रिक, ठीक ना। अब देख लीजिए ये है इम्पोर्टेंट यहाँ नॉन स्टोइकियोमेट्रिक दोष, ठीक है ना। ये आपको दो नंबर में पूछा जाता है और ये भी दो नंबर में पूछा जाता है, ये भी टू मार्क्स, ठीक है ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो देख लीजिए नॉन स्टोइकियोमेट्रिक दोष किसे कहेंगे, वैसे अवयव जिसमें धनायन और ऋणायन की कमी या अधिकता के कारण जो दोष उत्पन्न होता है उसे नॉन स्टोइकियोमेट्रिक दोष कहते हैं। यानी कि ऐसा अवयव, अवयव मतलब परमाणु, अणु या आयन ले सकते हो, जिसमें धनायन, धनायन के कमी के कारण दोष उत्पन्न भी हो सकता है और ऋणायन के कमी के कारण भी दोष उत्पन्न हो सकता है, तो उसे ही हम लोग क्या कहेंगे, नॉन स्टोइकियोमेट्रिक दोष। देख लीजिए, अवयव जिसमें धनायन के कमी के कारण या अधिकता के, यानी कि हो सकता है कि कभी धनायन ज़्यादा हो जाएगा और ऋणायन कम हो जाएगा, तो इसलिए यहाँ पर साफ-साफ लिख दिया गया है कि कमी या अधिकता के कारण। तो कभी ज़्यादा हो जाएगा तो उसके कारण ज़्यादा हो जाता है तो वो भी एक दोष हो जाता है, और कम हो जाता है तो वो भी एक दोष हो जाता है। तो इसलिए वैसे अवयव जिसमें धनायन और ऋणायन की कमी या अधिकता के कारण जो दोष उत्पन्न होगा उसे ही नॉन स्टोइकियोमेट्रिक दोष कहेंगे, ठीक ना। तो आप लोग यहाँ तक अच्छे से याद कर लेना, बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक था, ठीक ना। और हाँ, आप लोग ये दूसरा नाम उपसहसंयोजक संख्या का दूसरा नाम क्या होता है, समन्वय संख्या, देख लो। और बताए थे कि शॉटकी दोष और फ्रैंकल दोष, शॉटकी दोष का नाम होता है रिक्तिका दोष और फ्रैंकल दोष का नाम होता है अंतरकाशी दोष। तो इस तरह का आपको जितना भी नाम रहे आपको याद कर लेना है, तो आपको क्या होगा कि एग्जाम में आसानी से बन जाएगा।